अगर आप अपने सपनों का घर बना रहे हैं तो बिल्डिंग मटेरियल को लेकर सावधान रहें, क्योंकि बिल्डिंग मटेरियल भी नकली और घटिया मिल रहा है। ऐसे में आपके घर की मजबूती भगवान भरोसे ही रहेगी और हो सकता है कि निर्माण के दौरान ही वह धराशायी हो जाए। गुरुवार को कलेक्टर के निर्देश पर एसडीएम ने मक्सी रोड स्थित एक सीमेंट फैक्ट्री पर छापा मारा और 1000 बोरी से अधिक नकली सीमेंट बरामद की, जिसे अल्ट्राटेक सीमेंट के नाम से बाजार में खपाया जा रहा था और लोगों के साथ धोखाधड़ी की जा रही थी। दरअसल फैक्ट्री में ग्राइंडर की मदद से सीमेंट के ढेलों को पीसकर नई बोरियों में रिपैक किया जा रहा था, जिसकी शिकायत कलेक्टर को हुई थी। इस पर कलेक्टर ने एसडीएम को भेजकर फैक्ट्री पर कार्रवाई करवाई। हैरानी की बात यह रही कि यहां से सिर्फ काम करने वाले वर्कर ही मिले। सीमेंट बनाने की नकली फैक्ट्री कौन संचालित कर रहा था, उसके बारे में कोई जानकारी नहीं मिली। लिहाजा नकली सीमेंट के इस मामले को पुलिस को सौंप दिया गया है।
ये हमारे शिकायत मिली थी अल्ट्राटेक के जो यानी ऑफिस है, मेन ऑफिस, उनके प्रतिनिधि उपस्थित हुए और उन, उन्होंने कलेक्टर महोदय को ये शिकायत की थी कि यहाँ पर एक स्थान पर अल्ट्राटेक की नकली सीमेंट बना करके रीपैक की जा रही है, तो उसके अंतर्गत ये छापामार कार्रवाई की है। लगभग अभी मौके पर सीमेंट की 500 बोरी तो पैक की हुई रखी हुई है और बाहर ढेर सारी सीमेंट जो लगभग 500 बोरी और होगी जो कि ख़राब सीमेंट पड़ी हुई है। इसको पीस करके ग्राइंडर से और मजदूरों के माध्यम से पीस करके कंपनी की नई बोरियों में रीपैक की जा रही है ये सीमेंट। इसको जब्ती में लेकर के सील करेंगे और पुलिस को हैंडओवर करेंगे कि वो इसकी कार्रवाई करे। कॉपीराइट एक्ट के अंतर्गत मामला बनेगा तो ये कंपनी द्वारा ही पंजीबद्ध कराया जाएगा।
पुलिस द्वारा की गई पड़ताल में पता चला कि नकली सीमेंट बनाने का यह गोरख धंधा जितेंद्र सिंह नामक शख्स द्वारा किया जा रहा था। अल्ट्राटेक सीमेंट कंपनी के प्रतिनिधि की शिकायत पर पवासा थाना पुलिस ने नकली सीमेंट बनाने का कारखाना संचालित करने वाले जितेंद्र सिंह और उसके कर्मचारियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है। पुलिस नकली सीमेंट बनाने वाले जितेंद्र सिंह की तलाश कर रही है। जानकारी के मुताबिक पिछले करीब दो साल से उसके द्वारा यहां नकली सीमेंट बनाने का उद्योग संचालित किया जा रहा था। Bureau report, city channel, Ujjain.